हेलो दोस्तों, STENO MASTER में आपका स्वागत है। नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? चलिए स्टार्ट करते हैं। आज आप लोगों को ये डिक्टेशन 80 वर्ड पर मिनट के हिसाब से होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। Three two one ready. Corona संक्रमण में भारत का दुनिया में चौथे स्थान पर पहुंचना जितना दुखद है, उससे कहीं अधिक चिंताजनक है। इस चिंता का इजहार जन सामान्य से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक होना स्वाभाविक है। माना जा रहा था कि कोरोना भारत में ज़्यादा नहीं फैलेगा और दुनिया को भारत से उम्मीदें भी हैं, लेकिन पिछले महीने भर में कोरोना ने जो रफ्तार पकड़ी है, हमारी चुनौतियाँ बहुत बढ़ गई हैं। अब भारत से आगे केवल तीन देश बचे हैं। रूस में पाँच लाख से अधिक मामले हैं, ब्राज़ील में आठ लाख से ज़्यादा और अमेरिका में बीस लाख से ज़्यादा। भारत में संक्रमण की यही रफ्तार रही तो जुलाई में ही कोरोना संक्रमण चरम पर पहुँच जाएगा। तेज बढ़ते संक्रमण से पता चलता है लोग पूरी तरह सचेत नहीं हैं। कोरोना से रक्षा के दिशा निर्देशों के प्रति लापरवाही ज़्यादा दिख रही है तो नतीजे सामने हैं। कुछ राज्य फिर लॉकडाउन के पक्ष में हैं। कोरोना प्रबंधन की ऐसी ऐसी खामियाँ सामने आने लगी हैं जिन्हें छिपाया नहीं जा सकता। पैराग्राफ चेंज। सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को देश भर के सरकारी अस्पतालों में कोविड 19 रोगियों और शवों के साथ हो रहे व्यवहार पर कड़ा रुख अपनाते हुए स्थिति को विकट बताया है। खबरों का संज्ञान लेते हुए तीन न्यायाधीशों वाली पीठ ने अस्पतालों के हालात पर चार राज्यों दिल्ली, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, और पश्चिम बंगाल से विस्तृत स्थिति रिपोर्ट मांगी है। न्यायमूर्ति अशोक भूषण की अध्यक्षता वाली पीठ ने कड़े शब्दों का इस्तेमाल करते हुए कोरोना प्रबंधन की खिंचाई की है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है, जब मामले तेज़ी से बढ़ रहे हैं, तब जाँच की संख्या भी बढ़नी चाहिए। ऐसे में राष्ट्रीय राजधानी में जाँच का घट जाना अनुचित है। शीर्ष अदालत ने यह भी कह दिया कि सरकारी अस्पतालों में बड़ी संख्या में बिस्तर खाली होने के बावजूद मरीज़ भटक रहे हैं। कोर्ट को शव प्रबंधन पर भी चिंता ज़ाहिर करनी पड़ी है तो स्थिति भी गंभीरता समझी जा सकती है। जहाँ चेन्नई में सरकारी एजेंसियाँ मृतकों की अलग अलग संख्या बता रही थीं तो वहीं दिल्ली में भी यही शिकायत सामने आ गई। तब एजेंसियाँ मौत के आंकड़े ही दुरुस्त नहीं रख पा रही हैं तो कोरो संक्रमितों की संख्या कितनी पुख्ता होगी, सोच लेना चाहिए। पैराग्राफ चेंज। देश में सबसे अधिक चौरानवे हज़ार से ज़्यादा मामले महाराष्ट्र में हैं। उसमें भी मुंबई सबसे बुरे हाल में है। वहाँ की सरकार केंद्र से सहयोग मांगने को विवश हुई है। मुंबई के सिविक संचालित अस्पतालों में वार्ड बॉयज़ और नर्सों के 30 प्रतिशत स्टाफ की कमी है। विकसित शहर मुंबई में जब सेहत व्यवस्था चरमराने लगी है, जब राष्ट्रीय राजधानी कराहने लगी है, तब देश के दूसरे इलाके का सहज अनुमान लगाया जा सकता है। बेशक जब आंकड़े तेज़ी से बढ़ रहे हैं तो व्यवस्था की खामियाँ, कमियाँ खुलकर सामने आएँगी ही, लेकिन ज़रूरत इन खामियों को लेकर उदास होने की नहीं है। लेकिन हर किसी को अपने स्तर पर सोचना होगा कि वह संक्रमण के पक्ष में है या विपक्ष में है।
हम अपनी उदासीनता या लापरवाही से ऐसी नौबत ही क्यों आने दें कि अस्पतालों पर ज़्यादा बोझ पड़े। हिम्मत के साथ हमें मुकाबला करना होगा। तीन लाख की भयावह संख्या सताने लगे। धन्यवाद।